तो दोस्तो यदि आप भी परिशान है अपने मोटापे से यानि कि अपने बड़े हुए बजन से तो दोस्तो ये वीडियो देखना पूरा चाहे आपका पेट निकला हुआ हो चाहे आपके बाहे मोटी हो या फिर आपके पैर मोटे हो दोस्तो पूरी बोडी में कहीं पर भी म मोटापा है मोटापा आपको चूमतर हो जाएगा इसके लिए हमें ड्रीक बनाना है और ये ड्रीक आपको चाहिए अपनी किचिन से तो आप जीरा लेनी जिएlles और इस जीरे को एक चम्मत जीरे को हम डालेंगे एक कटोरे में या फिर भगोने में और अब इसमें डाल देंगे हम एक गिलास पानी यह देखिए मैंने एक गिलास पानी इसमें डाल दिया है एक चम्मत जीरा लिया है और एक गिलास पानी डाल दिया है अब इसको हम कर देंगे mix और अब उसके बाद में इसको हम रखेंगे गैस पर दोस्तो इस नुस्के को आप जरूर ट्राई करना ये नुस्का आपका जो बेट लॉस की जर्णी है वो बहुत जल पूरी कर देगा यानि कि मात्र पंद्रे दिन लगेंगे आपका बेट चाहे कितना भी बढ़ा हुआ हो आपका बज़न चूमंतर हो जाएगा आप उसे ट्राई जरूर करें और इसका जो रिजर्ट है आप इस नुस्के को पहली बार ही पिएँगे ना पहली बार ही लेंगे तो आपका जो रिजर्ट जो मुटापाई गटने लगेगा कैसे गटने लगेगा मैं आपको दोस्तो इससे पहले वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को like कर देना दोष्तों को share कर देना चैनल पर पहली बारो इस चैनल को subscribe पर लेना bell icon को press करना तो आप देख सकते हैं ये पानी उबलने लगा है इसमें एक उबाल आ चुका था तो मैंने क्या किया गैस का जो फ्लेम है बिलकुल सिम कर दिया है और सिम आज पर आपको इसे पकाना है लगबग दो मिनट के लिए दो मिनट आप इसे इसमाज पर पका लीजिए और आपका जो नुस्का है बिलकुल बन करके तयार हो जाएगा दोस्तों ये जो जीरा है ये जीरा हमारी बोड़ी पे कैसे काम करता है ये हमारे मेटाबलेजन को बूश्ट करता है और जो जमी हुई चर्वी है उसको ये पिगल अगर बढ़ा हुआ पेड़ है तो पेड़ आपका बिलकुल स्लिम ट्रिम हो जाएगा आपकी अगर बजन 80 किलो है आपका बजन मात्र 50 किलो रह जाएगा इसे आप जरूर ट्राई करना और इसके साथ मैं को जरूरी बात बताऊंगी अब मैं आपसे बताते हूं कि इसका य आपका हजम हो जाता है तो मोटापा में परवर्तित नहीं होता है तो इसलिए आप इसे पीज़ेगा यह आपके पूरे बजन को बिलकुल जड़ से खतम करेगा तो आप देख सकते हैं यह नुस्वा बनकर कि बिलकुल तयार हो चुका है और पानी का आप कलर भी देख सकते सात भी आपकी हड़ियों को मजबूत बनाएगा क्योंकि जीरन होता है कैलिसियम आयरन बिटामिनस इसमें बहुत सारे पोशन को करीगा और आपके सरीर को चुष्थतु दुरूस्ट करेगा यानिकी कमजोरी नहीं आने देगा आपका सरीर ऐसा नहीं है कि कमजोरी आजाए आपको ठकान हो जाएगा नहीं मोटापा भी कम करेगा चर्वी को घटाएगा और सरीर में कमजोरी भी नहीं आने देगा क्योंकि सरीर में कैसम की कमी को पूरा करेगा अब हमें करना क्या है यहां पे मैं नुष्के को तयार करे लिया है और इसे थोड़ा सा मैने ठ्यंडा करे लिया है बहुत उवलका हुआ आपको नहीं लेना है यह देखे आप चाहे तो इसे छान लीजिए मैंने तो नहीं चाना आये क्योंकि जीरह सारा पानी के नीचे ही बै गया है तो आप इस तरीके से इस हữaटो त्यार करिए और यह जो क्टोरे में बचा वा जीरा है इस जीरे को अपनी सबस् Signal में साढमा सबजी योज कर लें अब आपको पीना कैसे है बोवि मैं आपको बताती हूं आपको ऐसे ही नहीं पीना है क्योकि अभी यह नुस्धा आपका तयार बिल्कुल नहीं हुआ है तो अब हम इसमें क्या करेंगे आप देज सकते हैं ये आप गुनगुना बचा हुआ है बहुत तेजगरम नहीं है गुनगुना है तो अब हम इसमें डाल देंगे लेमन, लेमन हमें यहाँ पर डालना है आदा, आदा नीबू ही हमें इसमें डालना है, अगर आप बहुत तेजी से बजन घटाना चाहते हैं, तो इसमें नीबू जरूर एड़ करें, अगर आप नीबू मर लोग आपको सूट नहीं करता है, तो आप इसकी जगह पर सहद मिला तो आप सहद मिला ले, तो आपको पूरा रिजल्ट मिलेगा, तो जिनको नीबू सूट करता है, तो यहाँ पर मैं आदा नीबू इसमें एड़ कर दूँगी, क्योंकि दोस्तों नीबू में क्या होता है, बिटामिन सी, और यह हमारे फैट को, यानि इसको बोलते है, फैट करना, तो यह आपकी बोडी की चर्वी को तो हटाएगा ही, हटाएगा, पेगलाएगा, साथी साथ आपकी पूरी बोडी को डिटॉक्स करेगा, आपकी पूरी बोडी की क्लीनिंग हो जाएगी, तो आप इसमें नीबू मिला लीजिए, और जिन भाई बेहनों को नीबू तो वो इसे ऐसे ही पीले नीबू डाल करके, तो उनका बजन आराम से कम हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जिन भाई बेहनों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसमें थोड़ा सा हनी मिला सकते हैं, अगर आप इसमें थोड़ा सहर और डाल देंगे, तो द लेकिन दोस्तों अगर आपको सहत पसंद नहीं है तो आप नामिलाइब कोई प्रॉबलम नहीं है आप घबड़ाए नहीं कि मैं यह नहीं पी सकता हूँ या मुझे यह स्ट नहीं करता है तो मैं यह नुशह कैसे लोओगा लेकिन अगर जैसे कि मैं उसका बता रही हूँ अगर इस तरीके से आपना पूरा प्रॉपर ले लिया तो मैं आपसे बोल वही हूँ कि 15 दिन में आपका जो बजन है वो तेजी से घट जाएगा तेजी से कम हो जाएगा और आपको बेली फैट है, यहाँ पर मैं फोड़ा सा डाल करके दिखा रही हूं आप उसने एक चमच डाल सकते हैं तो यहाँ पर मैंने फोड़ा सा शेह बाल दिया है क्योऌकि आदा ग्लास पा भानी है तो मैंने शेह बाल दिया है और इसको हम कर देंगे mix अब आप इसे प्रॉपर शुब्र सुब्र शुब्र खाली पिट यानि की पीना रगिए है। इस ड्रिंग को खाली पिट पीट होई है। बस इतना आप लगा तर- 15 दिन कर लेना आपकी बज़न नहीं बिलकुल तेजी से घढ़ जाएगा और उसके बंद कर देना और ुसके सा सा थोड़ा है परेच कर लेना यानि कि मैदे की चीज़ ना खाएं सक्कर की चीज़ ना खाएं और जब फूर ना खाएं बस इतना सा परिज कर लेना और इस पानी का सेवन करिए आप देखना आपका मोटापा बिल्कुल खतम हो जाएगा जड़ से दोस्तों वीडियो पसंद आप वीडियो को लाइक करिए दोस्तों मस्या करें चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियों साथ